नूर्पुर विधानसवा क्षेति के जिसूर कस्वा में जन जाती भवन का शिलानयास बन इवं मतस्ते मंत्री ठाकुर सिंग भरमौरी के कर कमलो द्वारा हुआ इस भवन की लागत लगभक 3 क्रोड से जादा है गद्धी समधाई की लोगों ने इस कारिक्रम में बढ़ ज़ स्नुर्पुरमौर 1 ने कहा कि पर्देश इसकारद्वाह भव ज़य को जमीन प्रट्टे पर दिने की बात की गई है उस प्रेशिन का जबाव देते हूए भ्रमौरी ने कहा कि सबी विधायकों को यदि सत्ता सीन हैं या नहीं उनको रहने के लिए कोई न कोई बसेरा अवश्य चाहिए क्योंकि जो लोग या कारेकरता उनसे मिलने आते हैं उनसे बाचीत करने के लिए कोई न कोई स्थान अवश्य चाहिए यदि कोई इसका विरोध कर रहा है तो ये उसका नजरिया है तो सब को बुसाने का अधिकार है ये को बहुत बुरी बात नहीं है ये अच्छी बात है और रुटीन में ये सदियों से चला हुआ है सिस्टम वसे बसेरा तो होना चाहिए क्या है मले एकसा मले ये मंतरी जो है वो बिने मसेरे का होगा तो आपको चाहे कहा बलाएंगे जब आप आएंगे पस्रकार बहां बाएंगे ये कोई आएगा भासपा यूवा मोर्चा की कल होने वाली हुंकार रैली जो कि जिला कांग्रा में होने जा रही है इस विशे पर उन्होंने भासपा पर तीखा प्रहार करते हुए कहा कि यूवाओं को कोई रोजगार नहीं दिया गया है उनको बेरोजगारी की तरफ धकेल दिया है यहां तक कि लोग भासपा पाईटे के जंडे अपने घरों में नहीं लगाने दे रहे हैं मेरा जिला परशाशन और पुलिस से अन्रोध है कि यह दी सिरकारी संपत्ती पर जंडे लगाएगे तो यह गंपीर अपराद है तो मेरा यह डिस्टिक अड्मिस्रेशन से और प्लिस वारां से अन्रोध है कि उनको अगर रोड साइड पे या ब्रिक्षों पे कहीं भी लगाए है प्राइबेट पे तो लगा सकते हैं पर सरकारी प्रोपरटीज में है उसमें जंडे लगा रहे हैं तो यह जंडे लगा रहे हैं